जय हिंद। इस वीडियो में लोग Orosil smiths India limited company पर बात करेंगे। जैसे कि आप जानते हैं अभी ये कंपनी जीएसएम लिस्ट में है और जीएसएम लिस्ट में होने के चलते इसके शेयर प्राइस में इन दिनों अच्छी खासी तेजी देखने को नहीं मिल रही है। तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आखिर किस कारण से कंपनी अभी जीएसएम लिस्ट में गया है और इससे बाहर कब आएगा। साथ में अभी बताऊंगा कि कंपनी का जो बिजनेस मॉडल है तथा जो फंडामेंटल है उसके हिसाब से कंपनी का फ्यूचर ग्रोथ क्या है, ताकि जो लोग भी इसमें इन्वेस्टमेंट किए हुए हैं उन्हें कोई नुकसान ना हो सके और सही समय पर वो प्रॉफिट बुक करके निकल सकें। आइए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए, ये जो Orosil smiths India limited company ये काम क्या करती है, तो ये गोल्ड के सेक्टर से बिलोंग करती है, यानी कि सोना का जो कारोबार होता है जैसे ज्वेलरी वगैरह बनाना, यही सब ये कंपनी काम करती है। मार्केट देखिए, कंपनी का बिजनेस मॉडल तो ठीक है, सोना के जो बिजनेस से जुड़ा हुआ है वो कंपनी मतलब देखने में तो ठीक लगता है, लेकिन आगे देखेंगे फंडामेंटल कैसा है। समझिए, मार्केट कैप देखिए छब्बीस करोड़, यानी कि सिर्फ छब्बीस करोड़, मतलब बहुत छोटी कंपनी है यह। तो यह तो स्पष्ट हो गया कि penny stock और penny stock में बहुत छोटी कंपनी है। शेयर प्राइस देखेंगे छः रुपये इक्यानवे पैसा है और इन दिनों में एक दो दिनों से इसमें एक तेजी देखने को मिल रही है। हालांकि यह तेजी कुछ खास मायने नहीं रखता है क्योंकि काफ़ी दिनों से कंपनी का शेयर प्राइस छः सात रुपये के बीच में ही अटका हुआ है, इससे बाहर नहीं निकल रहा है। तो जब इससे बाहर निकलता तब इसको असली तेजी माना जाएगा। और हाई लगा चुका है दस रुपये अस्सी पैसा का। देखिए, यह हाई लगाया है इसी साल इक्कीस जनवरी को तथा यह ऑल टाइम हाई है। मतलब अभी जो कंपनी दस रुपये अस्सी पैसा तक गया है, अभी जब से कंपनी शेयर बाजार में लिस्ट हुई है तब से लेकर अधिकतम हाई यहीं तक इसने बनाया है और उसके बाद से शेयर प्राइस डाउन जाने लगा। तो देखिए, अभी जब यह डाउन जाने लगा तो एक डेढ़ माह से इसका जो शेयर प्राइस है एक साइडवेज रेंज में ही ट्रेड करते हुए नजर आ रहा है। साइडवेज रेंज कहने का मतलब हुआ कि किसी कंपनी का शेयर प्राइस जब किसी दो प्राइस के बीच में ही अटका रहे कई दिनों से तो उसको साइडवेज रेंज या कंसोलिडेटेड रेंज कहते हैं। जैसे इसमें देखेंगे तो कई दिनों से इस कंपनी का शेयर प्राइस छः रुपये से लेकर साढ़े सात रुपये के बीच में ही अटका हुआ है, इससे बाहर नहीं निकल रहा है, इसलिए इसको कहेंगे साइडवेज रेंज। अब देखिए, इसका कारण क्या है कि इससे बाहर नहीं निकल रहा है, तो आपको पता है कि अभी यह कंपनी जीएसएम लिस्ट में है, सेबी ने इसको जीएसएम लिस्ट में डाला हुआ है। अब समझिए, सेबी किसी कंपनी को जीएसएम लिस्ट में डालता क्यों है, क्योंकि जब किसी कंपनी का फंडामेंटल कुछ और बोलता है और शेयर प्राइस कुछ और बोलता है, तब सेबी जांच करने के लिए उसको जीएसएम लिस्ट में डाल देता है। सेबी को ऐसा लगता है कि इस कंपनी में मैनिपुलेशन हो रहा है और मैनिपुलेशन के द्वारा कंपनी के शेयर प्राइस को उठाया जा रहा है, इसलिए जांच पड़ताल करने के लिए सेबी उसको जीएसएम लिस्ट में डालता है। और कोई भी कंपनी जीएसएम लिस्ट में अधिकतम तीन माह तक ही रह सकता है, तीन माह बाद कंपनी जांच पड़ताल करके उसको जीएसएम लिस्ट से बाहर कर देती है। तो जब तक यह कंपनी अभी जीएसएम लिस्ट में है तब तक इसके शेयर प्राइस में कुछ खास तेजी आपको देखने को नहीं मिलेगा। जीएसएम लिस्ट से बाहर आने दीजिए, उसके प्राइस उसके बाद शेयर प्राइस में अच्छा खासा तेजी आपको देखने को मिल सकता है। अब समझिए, जैसे ये कंपनी का कंपनी जीएसएम लिस्ट से बाहर आती है, आप क्या कीजिएगा, अपना प्रॉफिट बुक कर लीजिएगा। प्रॉफिट बुक करने का क्या मतलब हुआ कि अगर आपने इस कंपनी के शेयर प्राइस को पाँच रुपये में खरीदा है और आपको छः रुपया, सात रुपया, दस रुपया उस कंपनी का शेयर प्राइस बढ़कर हो गया है, मतलब आपने जितना जितना इन्वेस्टमेंट किया था उससे अधिक आपको मतलब प्रॉफिट हो गया है, आपके डीमेट अकाउंट में शो कर रहा है प्रॉफिट, तो उसको आप निकाल लीजिए। मैं प्रॉफिट बुक करने के लिए क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि इस कंपनी का जो फंडामेंटल है बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव और मतलब अच्छा नहीं है। समझिए, एक तो इसका बुक वैल्यू सिर्फ साठ पैसा, penny stock का बुक वैल्यू ऐसे भी ज़्यादा नहीं होता, लेकिन फिर भी एक डेढ़ दो रुपये के आसपास तो होता ही है। इस कंपनी का बुक वैल्यू है सिर्फ साठ पैसा। और जब भी आप किसी penny stock में इन्वेस्टमेंट कीजिए तो देखिए कि उसका बुक वैल्यू कम से कम एक रुपया से ऊपर जरूर होना चाहिए। तो बुक वैल्यू बहुत कम है। दूसरा का बात, इसका आर ओ ई और आर ओ सी दोनों नेगेटिव में है। आप किसी भी penny stock में इन्वेस्टमेंट कीजिए, ये बुक वैल्यू और R O E R O C सी दोनों देखिए इस दोनों पॉजिटिव होने, भले एक परसेंट रहे या दो परसेंट रहे, पाँच परसेंट, दस परसेंट जितना भी रहे, लेकिन यह पॉजिटिव में होना चाहिए। इसके अलावा इसका compounding profit growth growth return तीन साल का देखेंगे वह भी कुछ नहीं है। कंपाउंडिंग ग्रोथ ये कंपनी का तीन साल में कुछ कमा कर नहीं दिया, तो आप आगे इससे अपेक्षा कर सकते हैं कि आपको ज़्यादा कमा कर देगा। इसलिए आपको ये भले आप penny stock में शॉर्ट टर्म के लिए आए हैं तो शॉर्ट टर्म में आपको प्रॉफिट हो सकता है कि लॉन्ग टर्म के लिहाज से कंपनी अभी तक जो इसका फंडामेंटल में बताया यह ठीक नहीं है। इसका आगे आप समझेंगे तो कंपनी क्वार्टरली रिजल्ट की बात करें तो जो दिसंबर तिमाही के रिजल्ट आए थे वो शानदार आए। क्वार्टर टू में रेवेन्यू हुआ था अठारह लाख का, जो क्वार्टर थ्री में बढ़कर हो गया तिरपन लाख का, तथा इसका जो प्रॉफिट लॉस में था साढ़े सात सात लाख के आसपास कंपनी को लॉस हुआ था, लेकिन क्वार्टर थ्री में यह लॉस को रिकवर करते हुए कंपनी एक लाख के प्रॉफिट पर आई। तो क्वार्टरली रिजल्ट तो कंपनी के ठीक आए थे, लेकिन असेट्स में गिरावट आया है, यानी कंपनी की जो खुद की संपत्ति होती है और लायबिलिटीज यानी कि वो संपत्ति उतने रुपए की संपत्ति दूसरों को लौटानी होती है वह देखिए बढ़ गया है। कंपनी के पास पहले आठ लाख की लायबिलिटीज थी जो बढ़कर दस लाख हो गई। दूसरा कंपनी के पास रिजर्व कुछ नहीं है, माइनस दो करोड़ छिहत्तर लाख इसके पास रिजर्व है, यानी कि कैश पैसा बिल्कुल नहीं है। अगर कोई पेंडेमिक आ जाती है तो कंपनी अपने आप को सस्टेन नहीं कर पाएगी। और कर्जा है कंपनी के पास पंद्रह लाख का। देखिए मैं इस कंपनी की बुराई नहीं कर रहा हूँ, जो फंड रियल है हकीकत है उसके बारे में आपको बता रहा हूँ। मेरा कोई इंटेंशन नहीं है आपको डिमोटिवेट करने का, लेकिन अगर आपका कोई नुकसान ना हो जाए, आप इसमें फंस ना जाए, इसलिए मैं आपको जो बातें बता रहा हूँ। बाकी आपको अपने विवेक के अनुसार जो करना है कीजिएगा। एक चीज़ इसमें अच्छी है कि इसमें प्रमोटर्स की हिस्सेदारी भर भर के लगभग पचहत्तर प्रतिशत की हिस्सेदारी प्रमोटर्स की है, तो इसलिए इसमें ज़्यादा चिंता और घबराने की कोई बात नहीं है। पब्लिक के पास सिर्फ पच्चीस पॉइंट जीरो दो प्रतिशत की हिस्सेदारी है। तो अब अगर ओवरऑल बात करें आपको इस कंपनी में करना क्या है, तो अगर आप इसमें ठहरना चाहते हैं तो बेशक क्वार्टर फोर का रिजल्ट आएगा अगले माह में, क्वार्टर फोर के रिजल्ट तक ठहरिए और उसके बाद वैसे भी जीएसएम से कंपनी अगले माह में बाहर आने की संभावना आ सकती है, तो हो सकता है अच्छी खासी तेज़ी इसमें देखने को मिल सकती है, एक बार फिर आपको मुनाफा हो सकता है। बाकी जो नए लोग हैं अगर इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो उनके लिए मैं इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट करने के सुझाव नहीं दूंगा। बहुत सारे penny stocks हैं जो फंडामेंटली इससे बहुत स्ट्रॉन्ग है, उसमें आप ट्राई कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ मेरी बातें आपको समझ में आई होंगी, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर मन में कोई सवाल है तो उसको मैंने पूछ सकते हैं। बाकी पर्सनली मुझसे जुड़कर इंस्टाग्राम पर बातें करना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक धन्यवाद, शुक्रिया।